जहां तक सवाल है सरकार का तो जब हमने तेरा को दिल्ली कूच का कारिकरम रखा था तो इससे दस दिन पहले से हर्याना पूरी तरह खनावरी और ये शंबू बाड़ को सील करने शुरू कर दिया था तो सरकार की मंच्छा पूरी किलियर हो चुकी थी भी ओ किसी भी कीमत पर हमें दिल्ली नहीं जाने देगे तो यही हमारे बीज सबसे बड़ा गति रोद है अगर किसानों से बाचित करके आपको समाधान नहीं ढूंडना है तो कम सो कम ये धर्म निर्पक देशा सभी का देश की जिस तरह से आगे हम बढ़े तो रबबट की फायर हुए हमारे उपर शेलिंग हुई बहुत बड़ी तादात पर और उसके उपर बहुत सी हमने बुलेट चलने की भी पुस्टी हो चुकी अभी बुलेट टायरों पर इस्तमाल की गी जो आगे ट्रेक्टर जा रहे थे त तो सरकार की मंद्शा तो केलियर है ना पिक किसी भी कीमत पर आपको डिली नहीं जानेगे तो ये हम तो चाहते हैं भी आप देश के किसी भी सविधान के अंसार आप अगर हमें बता दें पिर ये जो सब कुछ कर रहे हैं अभी डिजीपी हर्याना का बेयान आ गया पिर हम क कौन कर रहा तो जो कर रहा आप उसको साजा दीजीए ना अब कौन कर रहा है तो ये गलत ब्यानबाजी भी लगाता हो रही है और जिस तरह से आगर हर्याना में आपको जाने का मौका मिले तो मुझे लगता एक जैक्टिक फिगर तो नहीं है पंदरा से बीस हजार अर्द स आर्याना के बने हुए तो हम तो दिल्ली को जाएंगे 21 को हमारा जाना अनक का सवाल नहीं है हमारा आगे बढ़ना मतलब दिल्ली जाना अनक का सवाल नहीं जा बैरिकेट तोड़ना अनक का सवाल नहीं अब सरकार वारता से हमारी बात नहीं मानना चाहती और दूसरी तरह पर स्ताब देती है वह भी जो हमारी असल मांगे हैं उनसे पीछी हटने के लिए देती है तीसरा हमें वेरिकेटिक हटा कर दिल्ली नहीं जाने देती है तो हम तो मजबूरी में आगे बढ़ेंगे न वो जो भी परिणाम होगे उसके लिए भार सरकार जुम्मेबार होगी और दो दो round discuss हो चुकी है और चाहिए अब स्वाइम प्रधान मंत्री जी को भी वो निर्ने लें और निर्ने की announcement भी कर सकते हैं तो कोई सुखत समाचार हमें मिलेगा तो हम चाहेंगे इस मोर्चे का कोई ना कोई समाधान निकाला जाए